नमस्ते, मैं Soma Pathak, Reiki master teacher, crystal master teacher, angel healer and numerologist और साथ ही साथ आप सबके वेल विशर। आज आप लोगों को थोड़ा सावधान करने आई हूँ crystals के बारे में, क्योंकि मेरे क्रिस्टल को लेके जो वीडियो बनाया था उस वीडियो को देखकर आप सबने बहुत पसंद किया, बहुत सपोर्ट किया। Thank you all for that support. पर बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस आ रहे हैं कि व्यूअर्स पूछ रहे हैं कि कौन से हाथ में कौन से ब्रेसलेट्स पहनने चाहिए, कौन से crystals पहनने चाहिए। तो ये मैं आप सबको बताना चाहती हूँ कि क्रिस्टल ब्रेसलेट्स अवश्य पहनिए, बहुत पॉजिटिव होते हैं। पर आपको ये ध्यान रखना चाहिए कि आप जब crystals पहन रहे हैं, क्रिस्टल जहाँ से ख़रीद रहे हैं वहाँ से आपके हाथों तक पहुँचने तक उसमें बहुत सारे नेगेटिविटीज़ एक्यूमुलेट होते हैं, जमा होते हैं, और इसीलिए उसको पहनने से पहले आपको ये हमेशा याद रखना चाहिए कि उसे प्रोसेसिंग करके, एनर्जाइज करके फिर पहनना है। अदरवाइज़ आपके पास, आपके हाथों तक आते आते उस उस क्रिस्टल में जितने भी नेगेटिविटीज़ जमा हुए हैं उनके सारे नेगेटिव प्रभाव आपके लाइफ में पड़ेगा, आपके बॉडी में पड़ेगा, हेल्थ पे ऊपर पड़ सकता है, इमोशंस के ऊपर पड़ सकता है। तो ये ध्यान आपको ज़रूर देना चाहिए कि आप जब crystals पहन रहे हैं उससे पहले, फर्स्ट टाइम पहनने से पहले आप उसको प्रोसेस कीजिए, जैसे मैंने वीडियो में बताया है। आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख लीजिएगा, मैं वो लिंक वीडियो का ज़रूर दूंगी कि कैसे पहनने से पहले crystals को प्रोसेस करना चाहिए। और वो प्रोसेसिंग रेगुलर बेसिस पे अगर आप करेंगे तो आपको बहुत पॉजिटिव रिजल्ट मिलेगा। क्योंकि सबसे पहले आपको ये जानना ज़रूरी है कि crystals जितने पॉजिटिव होते हैं उसमें crystals क्रिस्टल क्रिस्टल ब्रेसलेट्स हो, चाहे क्रिस्टल रॉ फॉर्म में हो या पेंसिल के फॉर्म में हो, टम्बल के फॉर्म में हो, क्लस्टर्स हो, कोई भी फॉर्म में crystals हो, crystals हमें पॉजिटिविटी अवश्य देते हैं, ये हंड्रेड परसेंट सही है। पर साथ ही साथ ये भी जानना ज़रूरी है कि crystals जितना पॉजिटिविटी देते हैं उतना ही नेगेटिविटी को एब्जॉर्ब भी करते हैं। वो हमारे शरीर से जैसे नेगेटिविटी का एब्जॉर्ब करके आ, करते हैं, या हमारे सराउंडिंग्स के जो एनवायरनमेंट होते हैं और जो लोगों, जिन लोगों से हम पूरे दिन मिलते हैं, उन सभी के नेगेटिविटीज़ भी एब्जॉर्ब करती है ये crystals. इसीलिए मैं हमेशा बोलती हूँ, आज फिर से आप लोगों को अवेयर करना चाहती हूँ, जब भी आप crystals पहने रेगुलर बेसिस पे, फर्स्ट टाइम जब पहनेंगे तब तो करना ही है, मस्ट हंड्रेड परसेंट करना है। और आप रेगुलर बेसिस पे आप जब ऐसे पहने रहेंगे, कंटिन्यू पहनेंगे, क्योंकि crystals आपको लाइफ लॉन्ग पहनना चाहिए। तो जब आप crystals को हमेशा पहने रहेंगे तो रेगुलर बेसिस पे आपको, आपकी ये ज़िम्मेदारी है कि उसे प्रोसेसिंग करते रहें, क्योंकि crystals आपके फ्रेंड्स होते हैं। आप ये बहुत सारे पॉइंट्स हैं जो आपको ध्यान में रखना है। एक, crystals नेगेटिविटी को एब्जॉर्ब करते हैं। सेकंड, वो पॉजिटिविटी देते हैं हमारे लाइफ में, हमारे लाइफ की नेगेटिविटी को दूर करके। थर्ड, वो हमारे बेस्ट फ्रेंड्स होते हैं, इसीलिए उनका ध्यान रखना आ, हमें अवश्य आना चाहिए। हमें बहुत केयरफुली उनको हैंडल करना चाहिए, क्योंकि crystals, जो crystals आप पहन रहे हो वो सिर्फ आप ही का है। उस वो क्रिस्टल आपको अच्छे से पहचानती है, आपके ऑरा को अच्छे से पहचानती है, आपके अंदर जो भी इमोशंस चलते हैं उनको बहुत अच्छे से एब्जॉर्ब करती है। इसीलिए आपका क्रिस्टल सिर्फ आप ही के हाथों में प्रोसेस होना चाहिए, आप ही के साथ रहना चाहिए, किसी और के टच में नहीं आना चाहिए। ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, आप अगर एवरी डे इसको कर पाए तो बहुत अच्छा है, अदरवाइज़ तीन चार दिन में एक बार अवश्य कीजिए। जो भी crystals वाटर फ्रेंडली है उनको टैप वाटर के नीचे तीन मिनट तक रनिंग फोर्सफुली जो वाटर आएगा उसके ऊपर उसके ऊपर गिरना चाहिए। वैसे अगर आप crystals को या ब्रेसलेट्स को रनिंग टैप वाटर के नीचे रखें तीन मिनट तक हल्के हाथों से रब करके, तो इससे उसके उसमें जो पूरे दिन की जो नेगेटिविटी एब्जॉर्ब्ड रहती है वो दूर होती है और साथ ही साथ वो क्रिस्टल चार्ज होता है। सेकंड, आप उसको अच्छे से पोंछ कर आप धुआं धुआं लगाइए, स्मोक जिसे हम स्मजिंग कहते हैं, आप सेज यूज़ कर सकते हैं, तेज पत्ता यूज़ कर सकते हैं, कोई अदर हर्ब्स अगर हो, जिंजर का वो भी धुआं लगा दे सकते हैं। साथ ही साथ आप अगर तीन अगरबत्ती जला के या और कैंडल या तो दिया उसकी रोशनी के पास रख सकते हैं। धूना या गो, गोगल जो होता है, लोहबान जो होता है, कर्पूर होता है, मतलब कैम्फर, इनका इनका जो धुआं होता है ये ये स्मोक भी दे सकते हैं। तो ये हो गया। नेक्स्ट है, आपको ये धूप में रखना चाहिए, पर धूप में ज़्यादा देर तक नहीं रखना है, ten to fifteen minutes maximum, क्योंकि उसमें इलास्टिक से बंधा रहता है ब्रेसलेट्स, तो फिर ज़्यादा गर्मी की वजह से वो लूज़ हो सकता है। तो इस वजह से आप five ten to fifteen minutes काफ़ी होता है सनलाइट में रखना। इससे भी आपका ब्रेसलेट या क्रिस्टल चार्ज होता है और आपको पॉजिटिव रिजल्ट देता है। नेक्स्ट है, आप चांदनी में रख सकते हैं, specially full moon day, full moon के जो चांदनी होती है उसमें अगर आप कुछ देर तक रखें, वो तो आप आधा घंटा एक घंटा रख ही सकते हैं, पूरे रात भी रख सकते हैं। इससे भी आपको बहुत ही पॉजिटिविटी मिलेगी, पॉजिटिविटी आपको बेनिफिट देगी। और एक और बात आप लोगों को बताना चाहती हूँ कि बहुत जनों का क्वेश्चन है कि किस ब्रेसलेट को किस हाथ में पहने, तो आप लोग जान लीजिए कि मैक्स मैक्सिमम जो ब्रेसलेट्स होते हैं वो लेफ़्ट हैंड में ही पहनना चाहिए सभी को, चाहे वो जेंट्स हो या लेडी। और भी जानकारी देने की ज़रूरत है, नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को ज़रूर बताऊंगी। आप लोगों का कोई क्वेश्चन हो तो ज़रूर पूछिएगा। आज यहीं तक, नमस्ते।